हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Agri Mantra changing the way of thinking पर। मेरा नाम है आनंद पाल और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे AFO special one liner question के बारे में, जो आपके agricultural competitive exam point of view से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। इस सीरीज का ये पार्ट थ्री है। पार्ट टू ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पे आ चुका है, तो जिन स्टूडेंट ने उसे नहीं देखा है वो जा कर के देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन का पहला question, most deficient micronutrient in the Indian soil is. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिंक। ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। ये माइक्रो की बात करेगा, अगर मैक्रो की बात करेगा, मैक्रो तो वो हो जाएगा नाइट्रोजन, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अपना अगला क्वेश्चन रहेगा the most dominant mineral on earth crust. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फेल्डस्पार। ठीक है, लगभग 48% अर्थ क्रस्ट पे इसकी मात्रा पाई जाती है। ठीक है, दूसरे नंबर पे जो पाया जाता है वो होता है क्वार्ट्ज, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, वो लगभग पाया जाता है 36%। ठीक है, इसको भी आप ध्यान में रखें। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा the rocks gets broken in pieces due to temperature is called. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक्सफोलिएशन। ठीक है, इसको आप ध्यान में रखें। जो रॉक्स का अध्ययन किया जाता है, रॉक्स का अध्ययन जो किया जाता है उस साइंस को पेट्रोलॉजी कहते हैं। ठीक है, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, यानी पेट्रोलॉजी के अंतर्गत रॉक्स का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, अपना अगला क्वेश्चन रहेगा the attraction of solid surface for water molecules is called. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एडहेजन। ठीक है, यदि सॉलिड टू सॉलिड अट्रैक्शन हो रहा है तो उसको कहते हैं कोहेजन, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। यानी जो दो डिफरेंट अगर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं तो उसको कहते हैं एडहेजन, और जब दोनों सेम मॉलिक्यूल्स होते हैं एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं तो उसको कहते हैं कोहेजन। तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा who is the father of tillage. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जेथ्रो टिल, क्योंकि इनके ही द्वारा टीलेज के केस में बहुत सारी स्टडी की गई और इन्होंने एक बुक लिखा जिसका नाम है horse hoeing husbandry. Horse hoeing husbandry, इन्हीं के योगदान के कारण इन्हें फादर ऑफ टीलेज कहते हैं। साथ ही साथ इन्होंने टर्म दिया था जीरो टीलेज, जो जीरो टीलेज है उसका टर्म इनके द्वारा ही दिया गया था, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, जबकि जीरो टीलेज के फादर जो हैं जीबी ट्रिपलेट हैं, जीबी ट्रिपलेट्स, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, जेबी, जेबी ट्रिपलेट्स, ठीक है। इन्हें जीरो टिलेज का फादर माना जाता है, ठीक है। जबकि टर्म जो दिया गया था वो जेथ्रो तुल के द्वारा दिया गया था, तो इसको ध्यान में रखिएगा। अगर ये सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो आप इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, soil moisture tension are measured by, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टेंसियोमीटर, ठीक है। टेंसियोमीटर के द्वारा सॉइल मॉइस्चर टेंशन मेजर किया जाता है। वो किस रेंज तक मेजर किया जाता है इसको भी ध्यान रखिएगा। तो ये जीरो से लेकर के zero point eight five range तक, इतने रेंज तक ये मेजर करता है, इतने टेंशन तक मेजर करता है, तो इसको भी आप ध्यान में रखें, ठीक है। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, newly formed alluvial soil is called, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा खादर, ठीक है। जो नई सॉइल बनी होती है अलुवियल की उसे कहते हैं खादर, जो बाद में बनती है उसको कहते हैं बांगर, इसको भी आप ध्यान में रखिए, ठीक है। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, according to the National Bureau of Soil Science and Land Use Planning the number of agro ecological region in India is, right answer हो जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। इसको ध्यान में रखिएगा। जो National Bureau of Soil Survey and Land Use Planning के द्वारा जो एग्रो क्लाइमेटिक रीजन का classic agro ecological sorry ecological region का जो क्लासिफिकेशन किया गया है वो है ट्वेंटी, जबकि आईसीआर के द्वारा जो क्लासिफिकेशन दिया गया है एग्रो इकोलॉजिकल रीजन का वो है आठ, ठीक है। तो इसको भी आप ध्यान में दीजिए रखिएगा। आईसीआर के द्वारा आठ दिया गया था और N B W S and L U P के द्वारा जो दिया गया था वो ट्वेंटी दिया गया, ठीक है। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, imaginary line that represents the equal rainfall, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आइसोहाइट्स, ठीक है। यानी वह इमेजिनरी लाइन जहां इक्वल रेनफॉल को रिप्रेजेंट करती है उसे कहते हैं आइसोहाइट। अगर इक्वल टेम्परेचर रिप्रेजेंट कर रहा है तो उसको कहते हैं आइसोथर्म, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, आइसोथर्म। जबकि इक्वल प्रेशर अगर रिप्रेजेंट कर रहा है तो उसको कहते हैं आइसोबार। ये टर्म्स हैं जो उस केस में यूज किए जाते हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इक्वल रेनफॉल के लिए आइसोहाइट्स और इक्वल टेम्परेचर के लिए आइसोथर्म और इक्वल प्रेशर के लिए आइसोबार टर्म का यूज किया जाता है, ठीक है। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, heat flow in soil mainly through the process of, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कंडक्शन, ठीक है। यानी जो हीट का फ्लो हो रहा है सॉइल में या सॉलिड मैटर में तो वो कंडक्शन के द्वारा हो रहा है, ठीक है। यदि हीट का फ्लो लिक्विड माध्यम में या लिक्विड में हो रहा है या वाटर में हो रहा है, वाटर बॉडी में, तो वहाँ पे कन्वेंशन का माध्यम रहता है, ठीक है, कन्वेंशन, इसको आप ध्यान में रखिएगा, कन्वेक्शन, ठीक है, कन्वेक्शन। तो हीट फ्लो जो हो रहा है सॉइल में या सॉलिड में कंडक्शन के द्वारा हो जा हो रहा है, और लिक्विड में हो रहा है तो वो कन्वेक्शन के द्वारा हो रहा है, ठीक है। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, what is the sequence of micro organisms in the normal soil on weight basis. तो वेट बेसिस के आधार पर अगर पूछ रहा है माइक्रो ऑर्गेनिज्म का सीक्वेंस, तो सबसे ज़्यादा मात्रा में फंजाई पाई जाती हैं, फिर एक्टिनोमाइसिटीज, फिर बैक्टीरिया। अगर ये नंबर बेसिस पे पूछता है या नंबर बेसिस के आधार पर कहता है तो इसका ठीक अपोजिट हो जाएगा, पहले नंबर पे बैक्टीरिया हो जाएगा, दूसरे पे एक्टिनोमाइसिटीज और तीसरे नंबर पे फंजाई। तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, the concept of ideotypes was given by. इसका राइट आंसर हो जाएगा डोनाल्ड, ठीक है। इनके द्वारा ही जो दिया गया था कॉन्सेप्ट आइडियोटाइप्स का दिया गया था प्लांट के केस में, ठीक है। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, response of plants to daylight period is known as. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोटो पेरियोडिज्म, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, range of photosynthetically active radiation is. तो इसका सही उत्तर रहेगा 400 टू 700 नैनोमीटर, ठीक है। इसी को लिख देता है 0.4 टू 0.7 माइक्रोन मीटर। तो इसका भी राइट आंसर ये रहेगा, इसको ध्यान में रखिएगा, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन करता है ये, ठीक है। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, cultivation of crops in region where annual rainfall less than 750 mm is called, हो जाएगा ड्राई फार्मिंग, ठीक है। वह रीजन जहां 750 mm से कम बारिश होती है उस रीजन को ड्राई फार्मिंग के अंतर्गत रखते हैं, ठीक है। अगर इससे ज़्यादा हो जा रही है, यानी 750 से एम एम से ज़्यादा लेकिन 1150 एम एम से कम हो जाती है, तो उसको कहते हैं ड्राई लैंड फार्मिंग, ठीक है, ड्राई लैंड फार्मिंग, इसको आप ध्यान में रखिएगा। अगर मोर देन 1150 एम एम बारिश हो रही है तो वहाँ पे हो जाएगा रेन फेड फार्मिंग, ठीक है, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, One cusec is equal to, इसका राइट आंसर हो जाएगा 28.3 लीटर। ठीक है, एक टर्म होता है क्यूमिक, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। क्यूमिक, एक क्यूमिक इज इक्वल टू होता है 1000 लीटर ऑफ वाटर। ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। क्यूमिक और क्यूसेक में कंफ्यूज नहीं होइएगा। साथ ही साथ 1 हेक्टेयर सेंटीमीटर का भी आप ध्यान में रखें। एक एक हेक्टेयर सेंटीमीटर जो होता है इसके लिए जो वाटर आता है वो 10,000 लीटर होता है। ठीक है, 10,000 लीटर, इसको आप ध्यान में रखिएगा। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, highest I W upon C P E ratio of which crop. इसका सही उत्तर हो जाएगा राइस। ठीक है, राइस का जो I W upon C P E ratio होता है वो सबसे ज़्यादा होता है। जो रेशियो वैल्यू होती है इसकी 1.2 होता है, इसको आप ध्यान में रखें। जो सबसे कम रेशियो होता है I W upon C P E का वो होता है 0.2, वो होता है 0.2 से लेकर के 0.4 तक। ठीक है, ये होता है सैफ्लावर का, सैफ्लावर, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, सैफ्लावर में जो होता है, जो इसका रेशियो होता है 0.2 से लेकर के 0.4 तक, और जो राइस का होता है 1.2 का होता है। ठीक है, अपना अगला क्वेश्चन रहेगा, one particular day if the rain received more than 2.5 mm is called. तो इसका राइट आंसर रहेगा रेनी डे। ठीक है, यानी 24 आवर्स में यदि 2.5 mm से ज़्यादा बारिश हो रही है तो उसको रेनी डे के अंदर कंसीडर करेंगे। ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। अपनी कंट्री में जो रेनी डेज होते हैं, एवरेज रेनी डे, वो लगभग 130 दिन का रेनी डेज होता है। पूरे साल में एक सौ तीन तीस डे ऐसा आता है जहाँ पे देखा जाता है कि रेनी डे की कंडीशन है। ठीक है, तो इसको भी आप ध्यान रखें। अपना अगला क्वेश्चन है, criteria of essentiality was given by. तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अर्नान एंड स्टाउट। इन्हीं के द्वारा क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी दी गई थी जो उन्नीस सौ उनतालीस में दिया गया था। ठीक है, जिस टाइम ये क्राइटेरिया इंट्रोड्यूस हुई थी उस टाइम पे 16 तत्वों के साथ ही इस क्राइटेरिया को इंट्रोड्यूस किया गया था। जो सत्रहवां इंट्रोड्यूस किया गया वो था निकिल। तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा, निकिल को सत्रहवां एलिमेंट के रूप में इंट्रोड्यूस किया गया जो प्लांट के लिए एसेंशियल होते हैं। इसको जो दिया गया था, इंट्रोड्यूस किया गया था, वो किया गया था ब्राउन इटैल के द्वारा। इसको भी आप ध्यान में रखें, ब्राउन इटैल। ठीक है, वो दिए थे उन्नीस सौ सत्तासी में।
ठीक है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। अपना अगला क्वेश्चन रहेगा और इस सेशन का अंतिम क्वेश्चन भी रहेगा। A situation occurring in any area in a year when annual rainfall is less than 75% of, of the normal is known as। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ड्राट, यानी वह एरिया एक साल के अंदर वह एरिया जहाँ पे 75% से जो नॉर्मल 100% मान लीजिए हो रहा है तो वहाँ पे 75% से कम बारिश हो रही है तो उसके ड्राट कंडीशन के अंतर्गत कंसिडर किया जाता है। ठीक है, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, ये सेशन आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।